आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी के newly and most important update में, क्योंकि आपकी सेहत से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ नहीं है। तो फाइनली इंडिया की फर्स्ट आपको on road 5G connected ambulance दिखाई देती है, ये ऑफिशियली लॉन्च हो चुकी है। रियली कि बहुत अमेजिंग थिंग इसके अंदर यूज़ की गई है और कहीं ना कहीं सबकी लाइफ सेव करने के लिए जो भी रिक्वायरमेंट होती है हाई एडवांस टेक्नोलॉजी की, वो सब कुछ आपको इस 5G technology based ambulance में दिखाई देती है। क्योंकि इंडिया के जो आंकड़े हैं वो बहुत ज़्यादा घबरा देने वाले होते हैं कि ड्यूरिंग दी ambulance, मतलब हम ट्रैवल की बात कर रहे हैं, 10 किलोमीटर का एवरेज होता है, वहाँ पे प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट नहीं मिल पाए तो डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा है और ये आंकड़ा ईयर टू ईयर इंक्रीज होता चला जा रहा है। तो अब कहीं ना कहीं 5G technology किस तरीके से आपकी हेल्प करेगी और किसी भी क्रिटिकल सिचुएशन में आपको एक वेल ट्रेंड डॉक्टर आपकी ambulance के अंदर ही बैठा हुआ मिलेगा, वो दुनिया में कहीं भी हो या आपकी बात करी जाए तो आपको रिक्वायरमेंट हो तो उसे हर तरीके से आपकी हेल्थ रिपोर्ट भी मिल सके, वो कहीं ना कहीं जो कंप्लीट करेगी वो 5G technology करेगी। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो टेलीकॉम ऑपरेटर्स वो फाइट ही कर रहे हैं कि हम इस सिटी में लॉन्च कर रहे हैं 5G, हम इस सिटी में लॉन्च कर रहे हैं। बट कहीं ना कहीं बात की जाए तो Apollo ने वेल प्ले गेम स्टार्ट किया है जहाँ पर आपको 5G Connected ambulance दिखाई देती है लाइक this. लेकिन ये ambulance का ना एक्चुअल रिव्यू तब ज़्यादा अच्छा होता है कि हमें कोई बुला लेता है Apollo की तरफ से, हम इसका प्रॉपर रिव्यू करते हैं, आपको भी कहीं ना कहीं फुल डिटेल मिल जाती है, हमें भी कहीं इसकी एक्चुअलिटी मालूम चल जाती है कि क्या क्या है। बट जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन आई है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बात करी जाए तो इसमें आपको एडवांस टेक्नोलॉजी लेस इक्विपमेंट दिखाई देते हैं, जैसे कि patient monitoring ऐप, जिसकी सहायता से पेशेंट की सब कनेक्टिविटी या हम बात करें जो भी उसके रिलेटेड इक्विपमेंट हैं या हम बात करें हेल्थ से रिलेटेड वर्क है, वो पूरा कंप्लीट किया जा सके। इसमें आपको telemetry device दिखाई देता है, transmit the patient health real time data to the hospital, मतलब पार्टिकुलर एरिए में हॉस्पिटल के जहाँ पे आपको अभी ये जो सर्विस है वो कोलकाता के अंदर दिखाई देती है, तो Apollo हॉस्पिटल कोलकाता में पार्टिकुलर रूम बना हुआ होगा इसकी सेवा को प्रदान करने के लिए। और जो वहाँ पे एक सीनियर डॉक्टर हैं या हम बात करें एक आपको एडवांस टेक्नोलॉजी लेस डॉक्टर दिखाई देते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ईजीएस तरीके से ऐसे क्रिटिकल कंडीशन को हैंडल कर सके, तो वो वहाँ पे बैठे-बैठे इसे प्रॉपर तरीके से ठीक कर सकते हैं। Different types of camera angle दिखाई देते हैं जहां पे लाइव लोकेशन या लाइव कंडीशन मालूम चल सके आपको कि पेशेंट किस कंडीशन में है और उसे किस तरीके की मॉनिटरिंग। क्योंकि हम बात करें, अब आता है सवाल कि ये 4G पे पॉसिबल नहीं था, क्या सैटेलाइट से कनेक्टिविटी करके ये पॉसिबल नहीं था, क्योंकि तब आप ऑन रोड चल रहे हैं तो ये पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। आपको हाई स्पीड डेटा चाहिए। आप ये एक्सपेक्टेशन बिल्कुल भी कि मुझे 25 या 30 या 40 एमबीपीएस की स्पीड पे नहीं, कम से कम आपको 500-600 एमबीपीएस की स्पीड चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं जो पॉसिबल है वो आपको सिर्फ 5G connectivity के साथ ही देखने के लिए मिलता है। और रियल टाइम आपको camera, health monitoring, pulse rate, दुनिया भर के इक्विपमेंट होते हैं जो कि डेटा डायरेक्टली हॉस्पिटल ट्रांसमिट होगा और वो वहाँ पे गुड एडवाइस दे पाएंगे। जो कि बात की जाए ambulance के अंदर बैठे होंगे डॉक्टर, तो वहाँ पे आपको एक सीनियर डॉक्टर से डायरेक्टली एडवाइस मिलती है, नहीं आपको ये करना है, ये करना है, तो वो एक बहुत अच्छी गाइडलाइंस होती हैं जान बचाने के लिए सबकी। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि 5G कनेक्टिविटी क्या मोबाइल के द्वारा तो नहीं दी जाएगी, तो ऐसा नहीं है इतनी बड़ी ambulance में मोबाइल लगा के नहीं घूमेंगे, क्योंकि ये एडवांस टेक्नोलॉजी है। तो कहीं ना कहीं इसमें आपको नए तरीके की टेक्नोलॉजी बेस, जो हमने एक वीडियो भी बना रखी है अपनी पुरानी, तो आपको ये दिखाई देती है, तो चैनल पर आप यहाँ पर देख सकते हैं जाके। लेकिन यहाँ पर आपको low latency 5G device like this इस तरीके के दिखाई देते हैं। ये बहुत छोटा है ambulance के लिए, क्योंकि बात की जाए तो लॉन्ग डिस्टेंस पर भी बहुत अच्छी कनेक्टिविटी मिल सके, तो यहाँ पे एडवांस डिवाइस यूज़ किए होंगे 5G के लिए। और इसे जो डिज़ाइन किया गया है वो हेल्थ नेट ग्लोबल लिमिटेड के द्वारा किया गया है। जो भी इक्विपमेंट पेशेंट को इमरजेंसी के दौरान रिक्वायर्ड होते हैं और वो जो भी डेटा है वो ईजिली ट्रांसमिट किया जा सके हॉस्पिटल रियल टाइम, तो वो ये सब कुछ डिज़ाइन किया गया है हेल्थ नेट ग्लोबल लिमिटेड के द्वारा। बात करी जाए तो एयरटेल 5G लास्ट ईयर अप्रैल में US based gear making Cisco, जो कि 5G टेक्नोलॉजी पर ऑलरेडी वर्क भी कर रही है, तो अप्रैल में बेंगलुरु के अंदर टेस्ट किया गया था ambulance का, लेकिन फाइनली Apollo ने, Apollo के साथ ही किया गया था उस टाइम भी, तो अब फाइनली कोलकाता के अंदर Apollo ने अपनी 5G सर्विस लॉन्च कर दी है ambulance के साथ, जहां पे आप अनलिमिटेड कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलती है और दूर दराज इलाकों में भी आपको प्रॉपर तरीके से आप सिर्फ कॉल करें, नंबर लाइक दिस एक हज़ार सिक्स सिक्स आपको देखने के लिए मिलता है, तो वहां पे आप कॉल करते हैं तो ईज़िली आप डायरेक्टली ambulance को बुला के अपना हेल्थ चेकअप डायरेक्टली हॉस्पिटल जाने की बजाय आप अपने घर पे बैठे बैठे या ambulance बुला के वहीं पे डॉक्टर से एडवाइस ले सकते हैं। जो भी इक्विपमेंट, जो भी हेल्थ इशू है वो आपको डायरेक्टली ambulance के अंदर ही, तो अब कहीं ना कहीं ट्रैवल भी बचेगा और जो क्रिटिकल सिचुएशन में होते हैं कि बार बार हॉस्पिटल नहीं जा सकते तो वो अपने घर पे बैठ के भी इलाज करवा सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटी अब कहीं ना कहीं Apollo कोलकाता के अंदर तो नहीं, जल्दी जल्दी आपको और सिटियों में भी देखने के लिए मिलेगी, दिल्ली, हैदराबाद, मुंबई, बेंगलुरु और भी छोटी छोटी सिटी जहाँ पे आपको Apollo हॉस्पिटल। बात की जाए तो ये सिर्फ आपको ambulance नहीं कहेंगे इसे, ये चलता फिरता फुल्ली फंक्शनैलिटी Apollo हॉस्पिटल है, क्योंकि इसमें आपको जो रिक्वायरमेंट होती है वो मिल जाती है और रियल टाइम आपको सब मेडिसिन की अपडेट की क्या लेनी है, क्योंकि ऑन रोड आपको मेडिकल मिल जाते हैं। क्रिटिकल सिचुएशन में आप कहीं भी खड़ी करके आप कहीं ना कहीं एक फिक्स कंडीशन में इलाज करवा सकते हैं और जो भी रिक्वायरमेंट होती है इमरजेंसी में ambulance में दवा नहीं है तो रोड पर आपको मेडिकल भतेरे मिल जाते हैं, जहाँ पर आपको ज़्यादातर सभी दवाइयाँ देखने के लिए मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड इशू जो थे वो अब कहीं ना कहीं ambulance के द्वारा भी सॉल्व होते हैं और वो बाया रोड हॉस्पिटल या रोड ambulance के, तो वो 5G कनेक्टिविटी के साथ कहीं ना कहीं आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।